मैं बारहवें राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर भारत के सभी मतदाताओं को बधाई एवं शुभकामनाएं देता हूं। यह दिन हमें दर्शाता है कि हर एक वोट अमूल्य है। आज मैं देश के प्रत्येक मतदाता के प्रति अपना आभार व्यक्त करता हूं। विश्व के कई भाग ऐसे हैं जहां वोट देने का अधिकार एक लंबे संघर्ष के बाद हासिल हुआ। हमारे देश के सभी वयस्क नागरिकों को यह अधिकार तभी मिल गया था जब भारत आज़ाद हुआ। वोट देने का ये अधिकार बहुमूल्य है। आपको पूरी समझ के साथ अपने इस अधिकार का इस्तेमाल अवश्य करना चाहिए। मतदान केंद्रों पर आपकी उपस्थिति हमें प्रेरणा देती है। लोकतंत्र की नींव उस वक्त और मजबूत हो जाती है जब मतदाता अपना वोटर कार्ड हाथ में लिए मुस्कुराते हैं, जब वे मतदान के लिए बेहद ही सब्र के साथ लाइन में खड़े अपनी बारी का इंतज़ार करते हैं। भारत की चुनाव प्रणाली दुनिया की सर्वश्रेष्ठ चुनाव प्रणालियों में से एक है और मेरे प्रिय मतदाता, आप इसका केंद्र हैं। इस वर्ष का राष्ट्रीय मतदान दिवस और भी अधिक महत्वपूर्ण है। यह दिवस भारतीय चुनावों के 70 वर्षों के पूरे होने और देश की आज़ादी के 75वें वर्ष के अवसर पर मनाया जा रहा है। सात दशक पहले देश में पहले आम चुनाव आयोजित किए गए थे। सवा सत्रह करोड़ से अधिक मतदाताओं के साथ पहला चुनाव वाकई पूरे विश्वास और ईमानदारी से किया गया। ऐसा काम था जिसका उदाहरण मानवता के इतिहास में बहुत कम देखने को मिलता है। तब से भारत निर्वाचन आयोग पूरी दृढ़ता के साथ लोकतंत्र के रास्ते पर लगातार आगे बढ़ रहा है। हमने मतदाताओं के साथ सिर्फ स्वतंत्र और निष्पक्ष ही नहीं, बल्कि ऐसे चुनाव कराने का प्रयास किए जो समावेशी, सुगम, सहभागी और एक उत्सव की तरह हों। इसी भावना के साथ राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2022 की थीम समावेशी, सुगम एवं सहभागी निर्वाचन की ओर अग्रसर रखी गई है। भारत जैसे बड़े और विविधताओं से भरे देश में चुनाव कराना हमेशा से ही एक चुनौतीपूर्ण कार्य रहा है। इस समय पूरे देश में पिचानवे करोड़ से अधिक मतदाता हैं। इसमें से लगभग उनचास करोड़ पुरुष मतदाता हैं और करीब छियालीस करोड़ महिला मतदाता हैं। इन पंजीकृत मतदाताओं में 80 वर्ष से अधिक आयु के करीब 2 करोड़ वरिष्ठ नागरिक, इक्यासी लाख से अधिक दिव्यांगजन, 19 लाख से अधिक सर्विस वोटर्स और लगभग 1.3 करोड़ नए मतदाता हैं। वैसे परिस्थितियां चाहे कितनी ही मुश्किल क्यों न हो रही हो, मतदाताओं ने आयोग के प्रति हमेशा अपना भरोसा जताया और हर चुनाव में बढ़ चढ़कर भाग लिया है। मुझे आपको ये बताते हुए खुशी हो रही है कि इस वर्ष कुछ ऐतिहासिक चुनाव सुधार लागू किए गए हैं। भारत निर्वाचन आयोग की सिफारिश पर लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम में कुछ अत्यंत महत्वपूर्ण संशोधन किए गए हैं।
इनमें से पहला संशोधन हमारे सभी युवा मतदाताओं को वर्ष भर में पंजीकरण की चार बार सुविधा प्रदान करता है। पहले युवा मतदाता केवल एक बार वर्ष में पहली जनवरी को ही मतदाता सूची में नाम दर्ज करवा सकते थे। अब इस संशोधन के बाद वर्ष की एक जनवरी, एक अप्रैल, एक जुलाई और एक अक्टूबर में से किसी भी दिन 18 साल की आयु प्राप्त करने वाला कोई भी भारतीय नागरिक पंजीकरण करवाकर अपने मतदान के अधिकार का उपयोग कर सकता है। अगला संशोधन मतदाता पहचान पत्र को आधार से जोड़ना है। इससे मतदाता सूची में से नामों का दोहराव हटाने और उसे अधिक सशक्त करने में मदद मिलेगी। पिछले दो वर्षों से कोविड 19 के व्यापक प्रभाव ने चुनाव का आयोजन बेहद चुनौतीपूर्ण बना दिया है। हमें चुनावों का संचालन कुछ इस तरह से करना था कि मतदाता और उनके मत दोनों सुरक्षित रहें। भारत के पचानवे करोड़ मतदाताओं के सहयोग और भरोसे के साथ हम इस कठिन डगर पर आगे बढ़े। स्वास्थ्य और सुरक्षा के सभी उपायों को अपनाकर हमने छह राज्य विधानसभाओं और कई उपचुनावों को आयोजित किया। एक बार फिर लोकतंत्र में अपना अटूट विश्वास रखने वाले दृढ़ निश्चयी भारतीय मतदाताओं ने महामारी के दौरान आयोजित इन सभी चुनावों में पहले से अधिक संख्या में मतदान किया। उन्होंने संदेह करने वालों को गलत साबित कर दिया। इस मतदाता दिवस हम आप सभी को नमन करते हैं। महामारी के दौरान चुनाव आयोजित कराने के प्रोटोकॉल पर आयोग ने दुनिया भर के निर्वाचन निकायों के साथ विमर्श किया। भारत विश्व निर्वाचन निकाय संघ का अध्यक्ष है। इसमें 108 देशों के सदस्य शामिल हैं। अपनी सर्वश्रेष्ठ पद्धतियों और पहल को दुनिया के साथ साझा करने के लिए कई वेबिनार और international virtual election visitors programme आयोजित किए गए। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा अब तक लगभग 2000 अंतर्राष्ट्रीय प्रतिभागियों के लिए 100 से अधिक कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम आयोजित किए गए। ये प्रतिभागी खासतौर से दुनिया के नए और उभरते लोकतंत्रों से थे। हमारा ये पूर्ण विश्वास है कि सभी श्रेणियों के मतदाताओं की समान भागीदारी ही चुनावों को सार्थक बनाती है। भारत निर्वाचन आयोग महिलाओं, दिव्यांगजनों और वरिष्ठ नागरिकों को विशेष सुविधाएं उपलब्ध कराता है ताकि उन्हें सुविधाजनक और एक सुखद मतदान अनुभव प्राप्त हो। आयोग ने ऐसे सभी मतदाताओं को डाक मतपत्र यानी कि पोस्टल बैलेट की सुविधा का विकल्प दिया है, जिनकी आयु 80 वर्ष से अधिक, जो दिव्यांग हैं और जो कोविड से प्रभावित हैं। आयोग मतदान केंद्र की सुविधा को उनके दरवाजे तक ले आया है। आयोग ने चुनावी प्रक्रिया में पारदर्शिता को बढ़ाने तथा चुनावी सेवाओं को मतदाता के लिए और अधिक अनुकूल बनाने हेतु टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल किया है, जैसे वोटर हेल्पलाइन ऐप, एक ऐप सी विजिल भी है जो आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के मामलों में त्वरित कार्रवाई सुनिश्चित करता है। इसी कड़ी में एक नया ऐप नो योर कैंडिडेट है। ये मतदाताओं को उम्मीदवारों के आपराधिक इतिहास सहित उनके बारे में पूरी जानकारी प्रदान करता है ताकि मतदाता सजग होकर अपना विकल्प चुन सकें। हाल ही में Goa, मणिपुर, पंजाब, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की विधानसभाओं के आम चुनावों की घोषणा की गई है। ये चुनाव 690 विधानसभा क्षेत्रों में करवाए जाएंगे। इनमें साढ़े अट्ठारह करोड़ से अधिक मतदाताओं तक पहुंचने के लिए दो लाख से अधिक मतदान केंद्र स्थापित किए जाएंगे। हम इन राज्यों के 25 लाख नए मतदाताओं का स्वागत करने के लिए भी उत्सुक हैं, जो पहली बार अपना वोट डालेंगे। लगातार बदलती स्थितियों को ध्यान में रखकर आयोग ने सभी राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के लिए कड़े दिशा निर्देश जारी किए हैं। हमने चुनाव वाले राज्यों में टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने पर भी जोर दिया है। इन आम चुनावों को पूरी तरह से कोविड सुरक्षित बनाने के लिए सभी प्रबंध किए जाएंगे। मैं इस अवसर पर चुनाव वाले पांच राज्यों के मतदाताओं का स्वागत करते हुए उनसे आग्रह करता हूं कि वे इन चुनावों में हमेशा की भांति पूरे जोश एवं उत्साह के साथ भाग लें। भारत निर्वाचन आयोग के लिए मतदाता सच्चे नायक और आइकन हैं। मतदान केंद्र पर आपकी उपस्थिति लोकतंत्र को मजबूत करने के साथ ही देश को गौरवान्वित भी करती है। मैं राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर पुनः देश के प्रत्येक नागरिक को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं देता हूं। जय हिंद।